नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस YouTube channel में। आइए आज हम सभी जानते हैं गाल ब्लैडर स्टोन 5 दिन में छूमंतर करने वाली औषधि के बारे में। घरेलू औषधि है ये। जी हाँ, किडनी की पथरी का ये चमत्कारिक उपाय है। ये किडनी की पथरी का इलाज किसी चमत्कार से कम रूप में नहीं करती है। इस उपाय को जान करके बड़े से बड़ा डॉक्टर भी मानते हैं कि हाँ, ये इसके इलाज के लिए लाभकारी औषधि है। जो डॉक्टर कहते हैं कि पित्त की पथरी को कोई नहीं निकाल सकता है, ये उपाय करने के बाद उन डॉक्टरों को भी मानना पड़ता है। जी हाँ, बहुत से डॉक्टर तो इस उपाय का प्रयोग करके मरीजों से एक मोटी रकम भी वसूल करते हैं। इस उपाय से आपके सारे के सारे पैसे बच जाएंगे। जब आपको इस इलाज या उपाय का असली खर्च पता चलेगा तो आप हैरान रह जाएंगे। जी हाँ, इस उपाय से आपके सिर्फ और सिर्फ 50 से 100 रुपये खर्च होंगे। अब आपका मन बेचैन हो रहा होगा कि आखिर इतना सस्ता और कारगर उपाय कौन सा है। तो चलिए आइए जान लेते हैं किडनी की पथरी को चमत्कारिक रूप से घरेलू औषधि के द्वारा आप कैसे दूर कर सकते हैं। इस चमत्कारी और सस्ते घरेलू उपाय का उपयोग करके जो लोग किडनी की पथरी से बहुत समय से परेशान थे, दर्द बर्दाश्त के बाहर हो गया था, बहुत से डॉक्टरों से इन्होंने इलाज करवाया लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। अंत में किसी ने आयुर्वेद की शरण में जाने की सलाह दी। इन लोगों को ये सलाह पसंद आई और इन्होंने आयुर्वेद की शरण में आना ही उचित समझा। फिर उन्होंने ये चमत्कारी उपाय प्रयोग किया। कुछ ही दिनों में पित्त की पथरी कहाँ गायब हो गई पता ही नहीं चला। ये देखकर डॉक्टर भी हैरान रह गए कि आखिर पथरी गई कहाँ। अब आपको और इंतज़ार करवाना ठीक नहीं होगा। चलिए जानते हैं कि आखिर ये पित्त की पथरी का चमत्कारिक ayurvedic उपाय कौन सा है। गाल ब्लैडर स्टोन को ख़त्म करने की ये चमत्कारिक दवा, जी हाँ, सस्ती घरेलू दवा है ये। ये और कुछ नहीं है, ये है गुड़हल के फूलों को सुखा करके बनाया गया पाउडर। जी हाँ, गुड़हल के फूलों का पाउडर। इस गुड़हल के चूर्ण को अपने यहाँ से किसी भी नज़दीकी पंसारी से खरीद सकते हैं आप, या आपके आसपास पौधा है तो ला सकते हैं। इस पाउडर को आप ऑनलाइन भी खरीद सकते हैं। आप गूगल पर सर्च करके देखें, बहुत सी कंपनी के एड्रेस मिल जाएंगे आपको जो इस उपाय को बना करके सेल करते हैं। याद रहे, इस पाउडर में कुछ और तत्व नहीं होने चाहिए, ये ऑर्गेनिक होना चाहिए। बहुत सी कंपनियां ऑर्गेनिक पाउडर भी सेल करती हैं, यही सही रहेगा। मतलब ये कि आप इसे आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। चलिए अब जानते हैं कि इस पाउडर का प्रयोग कैसे करना है। गाल ब्लैडर स्टोन निकालने के लिए गुड़हल के पाउडर के इस्तेमाल की विधि जान लेते हैं अब, क्योंकि मुख्य रूप से जानना यही जरूरी है कि इसकी विधि क्या है।
इसी रूप में अगर आप प्रयोग करते हैं तो आपकी पथरी गायब होगी। गुड़हल का पाउडर एक चम्मच हर रोज रात को सोते समय खाने के एक से डेढ़ घंटा बाद गर्म पानी के साथ खा लेना है। इसका स्वाद कुछ कड़वा होता है, इसीलिए डरे नहीं, बस पानी के साथ इसको गटक जाएं। इसके बाद कुछ खाना या पीना नहीं है आपको। जिन लोगों का स्टोन साइज में बड़ा है उनको एक या दो दिन तेज़ दर्द हो सकता है, इससे घबराना नहीं है आपको। स्टोन के टूटने का ये दर्द होता है जो एक से दो दिन बाद नहीं होगा। एक हफ्ते के बाद ये स्टोन कहाँ गायब हो जाएगा आपको पता भी नहीं चलेगा। जिन लोगों का स्टोन साइज में बड़ा है ये दर्द सिर्फ उन्हीं को होता है, जिनकी पथरी का साइज छोटा है उन्हें ये दर्द नहीं होता है। मतलब ये कि अगर स्टोन का साइज बड़ा है तो दर्द हो सकता है, अगर स्टोन का साइज छोटा है तो दर्द नहीं होगा। बहुत से डॉक्टर लोगों से इस इलाज के पाँच से दस हज़ार रुपये वसूल लेते हैं, लेकिन हम जो आपको ये तरीका बता रहे हैं ये बेहद ही सस्ता और आपके बजट में और घरेलू है। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं होगा। बस आप कुछ चीज़ों का और ध्यान रखें, जैसे कि मैं बता देता हूँ, इस प्रयोग को जब आप कर रहे हों तो कुछ सावधानियां बरतनी ज़रूरी हैं, जैसे कि भिंडी, चुकंदर, पालक तथा टमाटर बिल्कुल छोड़ देना है, आपको नहीं खाना है। ध्यान रहे, अगर आपकी पथरी का साइज़ थोड़ा बड़ा है तो ये टूटते समय दर्द भी कर सकती है, इसीलिए थोड़ा धैर्य से काम लें। आप सभी लगातार इस्तेमाल करते रहें, दर्द में भी आपको छोड़ना नहीं है। ये औषधि का प्रयोग आपको जारी रखना है। आपके गाल ब्लैडर की पथरी ऐसे गायब हो जाएगी जैसा आपने सोचा नहीं होगा। आपको कहीं भी डॉक्टर के पास जाने की या दर्द सहने की आगे से ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस इस प्रयोग को करते हुए एक बात का और ध्यान रखें कि नियमित रूप से और लगातार इस प्रयोग को करें। होममेड रेमेडीज थोड़ा टाइम लेती हैं अपना असर दिखाने में, इसीलिए आपको लगातार करना है, निरंतर प्रयोग को करते रहना है। दर्द होगा फिर भी आपको छोड़ना नहीं है। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक अन्य महत्वपूर्ण जानकारी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।